Hello everybody, so very good evening to all of you. Praveen Chaudhary यानी कि आपके पीसी बाबा का आप सभी लोगों को वापस से तहे दिल से नमस्कार मेरे भाई। कैसे हैं आप सभी के सभी लोगन? सर बोले क्या बताएं, दिल जो है वो ऐसे धड़क रहा है, ऐसे धड़क रहा है जैसे पता नहीं कि कल के बाद में परसों के दिन कोई जंग जो है वो लड़ने के लिए जाना है। ऑल दो सर मीठा मीठा सा ऐसा मतलब थोड़ा अजीब सा लग रहा है, थोड़ा कभी डर लग रहा है तो कभी ऐसे छाती चौड़ी हो रही है कि भैया हम तो पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट हैं, जो आना हो आ जाओ, हम सब संभाल लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई साहब। ऐसा भी लग रहा है सर। तीस तारीख आ गई है सर, तीस जुलाई आ गई है, समझ नहीं आ रहा कि हमने प्रिपरेशन अच्छे तरीके से कर लिया है या नहीं कर लिया है। और बोले भाई साहब क्या हम इस जंग के लिए तैयार हैं या फिर नहीं है। तो भाई साहब ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये बहुत ध्यान से सुनिएगा कि आज का जो ये वीडियो है, इस वीडियो में वैसे तो मैं आपको ये बताने आया हूं कि कल का जो दिन आपका होगा, यानी कि एग्जाम के दिन के एक रात पहले वाला जो दिन आपका होगा, इस दिन आप सभी लोग जो है वो आखिरी वाला जो काम है वो यहां पे करने जा रहे हैं, जिसका नाम क्या है, महामैराथन। एक आखिरी दाव जो है वो हम यहां पे लगाने जा रहे हैं, एक आखिरी जी जान जो है ना वो हम यहां पे लगाने जा रहे हैं, उस चीज को हासिल करने के लिए, जिस चीज को हासिल करने के लिए हम कोई एक दो दिन से या एक डेढ़ महीने से नहीं भाई साहब, बल्कि बहुत लंबे समय से प्रिपरेशन जो है वो करते आ रहे हैं, करते आ रहे हैं, करते आ रहे हैं। कई बार तो बीच में ऐसा भी हुआ कि हमें लगा कि हम थक चुके हैं, चलो बैठ जाते हैं, लेकिन फिर वापस से आप जोश के साथ में उठे और आपने डिसाइड किया कि नहीं, मुझे इसी एग्जाम के अंदर मुझे जुलाई में ही क्या करना है, अपना सीएसडब्ल्यूटी जो पहला पड़ाव है सीएस का, इसे मुझे पार करना है। आपने उसके लिए उतनी मेहनत जो है वो करी है। और कल, कल हमें क्या करना होगा, वापस से एक आखिरी दाव जो है वो यहां पे चलना होगा, जिसमें वापस हम सुबह दस बजे बैठेंगे और रात को मेरे भाई जब तक कि आंखें दर्द करना स्टार्ट ना कर दें, जब तक कि आपकी हड्डियां ये बोलना स्टार्ट ना कर दें कि भाई साहब अब सो जाओ, अब तुमको आराम कर लेना चाहिए, तब तक कि हम क्या करने वाले, यानी कि आखिरी पल तक के लिए जब तक कि हमारे शरीर में जान है, हम क्या करने वाले हैं, हम पूरा का पूरा सिलेबस जो है उसको प्रिपेयर जो है वो करने वाले हैं। और उसके बाद में ही हम उठेंगे और जाके आराम से सोएंगे, ताकि दिमाग में इस बात का सुकून रहे कि तीस तारीख की सुबह जब हम उठेंगे तो मन में इस बात का डर नहीं होना चाहिए कि क्या मैं अपना एग्जाम जो उसको पास कर भी पाऊंगा क्या। वैसे मैं आपको इस बात को रिमाइंड करवा देता हूं मेरे भाई कि आपने तीस तारीख का जो एग्जाम आपका होने वाला है, इस एग्जाम को अच्छे मार्क्स से पास करने के लिए सिर्फ पढ़ाई नहीं करी मेरे भाई, झोंक दिया है आपने इस चीज को पाने के लिए अपने आप को। रिमाइंड करवा देता हूं मैं आपको आपने क्या किया क्या नहीं किया। सबसे पहले आपने रेगुलर वाला क्लास किया, फिर उसके बाद में आपने रिवीजन किया। रेगुलर वाले क्लास के टाइम पे, रिवीजन वाले क्लास के टाइम पे आपने लाइव क्विज को सॉल्व किया चैप्टर वाइज।
फिर उसके बाद में आपने मैराथन करी, फिर उसके बाद में आपने बूस्टर वाली क्लासेस करी, फिर आपको ये पता चला कि एग्जाम पोस्टपोन हो चुके हैं, तो फिर उसके बाद में आपने दोबारा से मैराथन करी, और फिर उसके बाद में अगर मैं बात करूंगा, दो दो बार आप लोगों ने अग्नि परीक्षा जो है उसको आप लोगों ने सॉल्व जो है वो किया। अग्नि परीक्षा को सॉल्व करने के बाद में अगर मैं बात करूंगा तो जो पास्ट एग्जाम क्वेश्चंस हैं उसकी क्लास जो है वो आपने अटेंड करी, लाइव क्विज आपने दिया फुल कोर्स वाला, जिसमें सारे के सारे आईसीएसआई के जो एमसीक्यूज हैं वो आप लोग ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हो। फिर इसके बाद सर कहीं कुछ अगर बाकी रह गया होगा तो आप लोगों ने क्या किया, जो ई बुलेटिन है भाई साहेब, ये ई बुलेटिन को भी आपने खतरनाक तरीके से पिछले 20 मंथ्स के जो ई बुलेटिन है वो आप लोगों ने हर सब्जेक्ट के कवर कर डाले। I am damn sure about this particular thing कि आपका जो कॉन्फिडेंस है वो ऑलरेडी हाई लेवल पे है, लेकिन फिर भी अगर दिमाग के किसी कोने पे, दिल के किसी कोने पे अगर आपका डाउट रह भी गया होगा कि यार क्या सही में उतनी प्रिपरेशन हो गई है, तो कल का एक दिन और सुबह 10 बजे से लेकर रात को कितना समय होगा we don't know about it, क्योंकि कल का टारगेट हमारा बहुत बड़ा टारगेट है कि यहां पे एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि सारे के सारे जो सब्जेक्ट आपके होंगे एक ही दिन के अंदर पूरा का पूरा रिवाइज जो है वो अपने को करना है मैक्सिमम इंपैक्ट के साथ में। इसके पहले जितनी बार भी हमने रिवीजन स्टार्ट किया, जितनी बार भी हमने मैराथन लिया, हर टाइम पे आपकी एनर्जी भाई साहब सैल्यूट करने वाली एनर्जी आप लोगों की थी, लेकिन बस एक लास्ट टाइम, एक आखिरी टाइम एग्जाम के पहले मैं आप लोगों से वही एनर्जी जो है वो दोबारा से चाहता हूं, और इस बार थोड़े से लंबे समय के लिए चाहता हूं। हो सकता है कि कल रात को 10 बज जाए, 11 बज जाए, 12 बज जाए, और हो सकता है कि आपके, आपका शरीर जो है वो ये कहे कि बस कर भाई और ना हो पाएगा। लेकिन मैं आपसे कहना चाहूंगा, याद कीजिएगा उन दिनों को जिन दिनों के अंदर आपने इतनी मेहनत करी है और इस लेवल तक आप आए हैं। बस एक आखिरी दिन और आपसे यहां पे मांग रहा हूं, जस्ट लास्ट डे, ये एक बार और जो कल का दिन होगा इसको झोंक दीजिएगा। अगर ये आपने कर दिया भाई साहब तो परसों के दिन आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत ही खतरनाक वाला होगा, और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ में, पॉजिटिव वाले एटीट्यूड के साथ में आप अपना एग्जाम जो होगा वो वहां पे दे पाएंगे। Got the point? तो कमेंट सेक्शन में फटाफट से मुझे बता दो भाई साहब कि क्या मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूं कि कल का जो दिन रहेगा उस दिन में सारे के सारे लोग, जितने भी बच्चे जुलाई 2023 में 30 तारीख को अपना फाइनल एग्जाम देने वाले हैं, पूरे जोश के साथ में, पूरी एनर्जी के साथ में जुट जाएंगे, आ जाएंगे और फिर से बोलेंगे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। हो जाना चाहिए कमेंट सेक्शन में।
आज की रात आराम से नींद जो है वो ले लीजिएगा, बढ़िया तरीके से जल्दी सो जाइएगा। रात को बिल्कुल भी सोशल मीडिया वगैरह नहीं चलाएंगे, ताकि 10 बजे जब आप सुबह क्लास के लिए बैठेंगे तो पूरी एनर्जी के साथ में बैठेंगे और इस माइंडसेट के साथ में बैठेंगे कि पूरा दिन जो है वो आपको निकालना है किस चीज के लिए, उस टारगेट के लिए, उस अचीवमेंट के लिए जिसके लिए आप इतने लंबे समय से प्रिपरेशन जो है वो करते आ रहे थे। And believe me guys, being the part of the CSCARTINDIA family, I believe in you, the whole CSCARTINDIA family believe in you that you can do it. 100% you will be able to do it. Got the point? तो चलिए भाई साहब, मिलते हैं कल सुबह ठीक 10 बजे। Let's decide once again कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। Right? Bye bye, good night and take care.